नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल एक बार फिर हाजिर हुआ हूं आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिंजेंटा कंपनी के दो प्रोडक्ट आते हैं, एक आता है syngenta quantis, एक आता है सिंजेंटा का isabion. दोनों के अंदर अंतर क्या क्या है, कौन से का कब उपयोग करना चाहिए और कौन सा कब बढ़िया रिजल्ट देता है, इसकी हम बात इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले तो मैं आपको जानकारी दे दूं, अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो सबसे पहले तो जो हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा लीजिए, जिससे मेरी हर एक वीडियो आप तक पहुंचती रहे। लेकिन अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। शुरुआत कर लेते हैं सिंजेंटा के quantis के बारे में जानकारी देने से, उसके बाद बात करेंगे isabion की। तो जो quantis है उसके अंदर होता है ऑर्गेनिक कार्बन, पोटासियम, कैल्शियम और अमीनो एसिड्स होते हैं। अगर हम कुल मिलाकर बात करें तो ये काम क्या करते हैं, तो मैं आपको बता दूं, वैसे तो दोनों ही ग्रोथ प्रमोटर हैं, जो बढ़वार है उसको जो है बूस्ट करते हैं। अगर फसल की बढ़वार रुकी हुई हो तो उसको बूस्ट करने का काम दोनों ही करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि कौन से का कब उपयोग करना चाहिए और जो quantis है इसका कब करना चाहिए, तो जो quantis के अंदर ये जो प्रोडक्ट हैं ऑर्गेनिक कार्बन, पोटेशियम, कैल्शियम और अमीनो एसिड्स जो होते हैं, इनका ज़्यादा महत्व अगर हम बात करें तो इनका कार्य जो है, इनका जो रिजल्ट वो बढ़िया तब दिखाई देगा आपको जब आपको जो है किसी फसल के अंदर कल्ले बनाने हों। यानी कि कल्ले बनाने वाली जो फसलें होती हैं जिनके अंदर कल्ले ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की ज़रूरत होती है, जैसे गेहूं हो गई, धान हुई, गन्ना हुआ, ऐसी फसलों के अंदर अगर आपको उपयोग करना है तो हमें जो है सिंजेंटा का quantis उपयोग करना चाहिए, क्योंकि ये कल्ले बनाने में जो है मददगार होता है। इसका अगर हम स्प्रे करते हैं तो कल्ले ज़्यादा से ज़्यादा बनते हैं, यानी कि फुटाव ज़्यादा होता है। और अगर हम इसका उपयोग वैसे तो आप कर सकते हैं फूल आने से, फूल आते समय और फलियां आते समय या फिर फल बनते समय भी इसका उपयोग कर सकते हैं, लेकिन इसका जो बढ़िया रिजल्ट है वो आपको तभी दिखाई देता है जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की ज़रूरत होती है। अगर आप उस समय इसका स्प्रे करते हैं तब इसका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। जिन जिन फसलों में कल्ले की हमें ज़रूरत होती है, कल ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की हमें ज़रूरत होती है, तो वहाँ पर जो है इसका उपयोग जो है सही रहता है कल्ले बनने के समय पर इसका अगर हम स्प्रे करते हैं। डोज की बात करें तो तकरीबन 400 से 500 एम एल के बीच में जो है इसकी डोज जो है रखी जाती है 150 लीटर पानी के साथ। प्रति लीटर की अगर हम बात करें तो 2 से 3 एम एल प्रति लीटर के हिसाब से इसका जो है स्प्रे किया जा सकता है। अब हम बात कर लेते हैं isabion की कि आखिर इसका प्रयोग जो है हमें कब करना चाहिए। तो जो isabion है इसके अंदर होते हैं अमीनो एसिड्स और पेप्टाइड्स जो है इसके अंदर होते हैं, यानी कि जो अमीनो एसिड और पेप्टाइड्स हैं ये जो है इसके अंदर कंटेंट्स होते हैं। अब अगर हम कुल मिलाकर अगर हम इसकी बात करें, वैसे तो आप जो है इसका उपयोग भी जो है कल्ले बनाने के समय कर सकते हैं, लेकिन जो इसका रिजल्ट है वो बढ़िया कब दिखाई देता है उसकी हम बात कर लेते हैं।
तो अगर आप अपनी फसल के अंदर इसका उपयोग करना चाहते हैं तो आपको फूल आने के समय पर, जब फूल आने शुरू हुए हों या फिर आने वाले हों, उस समय आप इसका उपयोग कर सकते हैं। या फिर फूल आ चुके हों, यानी कि 20-25 परसेंट जो है फूल आ चुके हैं, तब आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, जिससे कि जो फूल हैं वो ज़्यादा आएँ। या फिर फलियाँ बनने लगी हों या बनने का समय हो, उस समय आप इसका उपयोग कर सकते हैं। या फिर कुछ परसेंट फलियाँ जो हैं बन गई हों, फल जो है कुछ परसेंट आ चुके हों, तब भी आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, ताकि जो फलों की जो क्वालिटी है वो अच्छी निकले और जो वज़न है वो अच्छा, आप बोल सकते हैं कि जो अच्छा वज़न भी उनके अंदर हो। यानी कि कुल मिलाकर अगर हम इसकी बात करें तो इसका स्प्रे जो है फूल बनते समय और फलियां बनते समय, यानी कि फूल फल बनते समय इसका स्प्रे करना चाहिए। उस समय पर इसका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। जबकि अगर आप इसका उपयोग कल्ले बनते समय करेंगे तो इसका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। कुल मिलाकर बात करें मात्रा की तो वही दो से तीन एम एल यानी कि चार सौ से साढ़े चार सौ या फिर पाँच सौ एम एल की जो डोज है इसकी प्रति एकड़ के हिसाब से यूज की जाती है, यानी कि दो से तीन एम एल प्रति लीटर के हिसाब से। तो इस प्रकार से आप इसका भी स्प्रे कर सकते हैं। तो इन दोनों के अंदर अगर हम अंतर की बात करें तो अंतर सिर्फ इतना ही है कि जो quantis है उसका स्प्रे आपको कल्ले बनने वाली फसलों में करना चाहिए और कल्ले बनते समय करना चाहिए जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा कल्लों की ज़रूरत हो, यानी कि जब आपको फुटाव की ज़रूरत हो। और अगर हम बात करें इसकी isabion की, isabion का उपयोग आपको तब करना चाहिए जब आपको ज़्यादा से ज़्यादा फूलों की या फिर फलों की जो है ज़रूरत हो, तब आपको इसका उपयोग करना चाहिए। बस इतना सा ही दोनों के अंदर अंतर है। वैसे जो दोनों ही प्रोडक्ट हैं, दोनों ही ग्रोथ प्रमोटर हैं, दोनों ही बढ़वार को जो है बूस्ट करते हैं। बस इतनी सी जानकारी थी किसान भाई जो इस वीडियो के अंदर देनी थी। कीमत की अगर हम बात करें तो दोनों की कीमत जो है पचास साठ रुपये का अंतर ही दोनों के अंदर पड़ता है। वही तकरीबन चार सौ साढ़े चार सौ के आसपास जो है, साढ़े तीन सौ से लेकर के चार सौ साढ़े चार सौ के आसपास दोनों की ही कीमत आपको देखने को मिलेगी। सत्तर अस्सी रुपये का ही अंतर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो कमेंट करके बताइएगा कि यह जानकारी आपको कैसी लगी। और मैं कामना करता हूं कि आपका आज का दिन शुभ हो और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।